मेरे प्यारे दोस्तों, आज पढ़ाई लिखाई की कोई बात नहीं होगी क्योंकि हम लोग इतना पढ़ लिख रहे हैं, आखिर उसका क्या फाइदा? जब हुमारी एक्जामसी नहीं होने हैं तो सबसे पहले, आप उससे बड़े हो, छोटे हो, या आप मेरी उम्र के हो, आपको मैं दिल से पढ़ाम करता हूँ और आज मैं आपसे एक ही बात करना चाहूंगा कि आवाज हम कल भी उठाए थे, आवाज हम आज भी उठाएंगे पसफर कितना है कि उस दिन बात सम्मान की थी, और आज बात स्वाभिमान की और जब हम स्टूडेंट के स्वाभिमान पर कोई भी बात आएगी, तो हम किसी को नहीं छोलेंगे, वो चाहे जो हो सफेद आकास देखकर बारिश का अंधाजा मत लगाईए साहाब बादल कभी भी आ सकता है, सुबा का भटका हुआ, साम होते होते अपनी हद तक जा सकता है कितनी बड़ी भी डमना है, साट मिनट में सो सवाल को हल करने वाला एक स्टूडेंट इन नेताओं की घटिया राजनिती क्या की बेबस है, जिन्होंने कोई एक्जाम भी नहीं दिये अरे इनको वो दे दो, S.S.C. बैंक रेलवे का एक भी पुश्चन उठा के दे दो तो इनकी फट के इनके हाथ में ना जाय तो कहना हम आपसे एक सवाल पूशते हैं, नेता जी, हम कंपटिशन की तयारी करने वाले छात्र आपसे एक सवाल पूशते हैं कि क्या हम स्टूडेंट मर जाएं, अरे इनको तो ये भी नहीं पता, ये हम तयारी करने वाले छात्र कितनी मेहनत करते हैं कल्कुलेटर से भी ज्यादा तेज कल्कुलेशन करने में और इनको तो बिना किसी एक्जाम्स के पूर्सी मिली गई है तो क्या ये हम स्टुडेंट का दर्ध खाक समझेंगे एक गरीब परिवार अपने बच्चे को अपना पेट काट काट कर काट काट कर साइध इस उम्मीद से पढ़ाता है कि उसका बच्चा पढ़ लेगा, सरकारी नौधरी पा जाएगा तो साइध उसके दुख कट जाएंगे लेकिन इन नेताओं की घटिया राजनीती के कारण बेचारी वो भी बेबस रहे हारे सर्म करो साहब उनकी बद्धुमाय तुम्हें लगेंगी तो तुम किसी लायक नहीं बचोगी लेकिन हम इस्टूडेंट क्या करें दुख तो तब होता है जब तंत्र और सिस्टम हुमारे भावों को नासूर बना देते हैं हमारे भविस को भूत के अंदकार में ढकेल कर हमारी रील की हड़ी तोड़ दे रहे और इसी दर्द के साथ हम लोग समाज और परिवार के घावों को भी जलते रहते हैं जीवन के साथ साथ घरे में चल रहे सिर्दर्द को तो हम किसी तरह जेल भी लेते हैं लेकिन जो जक जो पीडा सरकार हमें बेरोजगार बना के दे रही है ना उसको हम नहीं जेल पा रहे हैं। और जब यही दर्द यही पीडा एक भयाना गुरूब लेती है ना तो एक दीमक की तरह रोज रोज यह हमारे जकमों को ताजा करती रहती है। फिर भी उपर बैठे और की टक्टकी लगाए इन नेताओं को हमारी ठीके सुनाई नहीं देती हैं। और सुनाई देंगी भी कैसे क्योंकि दोनों कानों में छलावे का ही खुन जो लगा हुआ। लेकिन इस बार आवाज सुनाई नहीं बलकि इनके कानों का घूझेगी क्योंकि हम वही हुआ हैं कि जब देश को देरुवत पड़े तो कलम से सांति भी ली ली सकते हैं। और जब देश को जिरुवत पड़े तो गलम से क्रांती पुझा आप हमें इसकदर वेवस मत करिये साहाब कि हम स्रीजन का कारे छोड़कर विर्वंज पर लगा जादा उलट फेर आपके तंत का उलट फेर कर सकता है वक्त है जाग जाईए नहीं तो बीता हुआ वक्त कभी व सोधन आउर करिए और तय कर दीजिए कि किसी भी कंपटिशन का एक्जाम और रिजर्ड एक ही टाइम पर अरे आप लोग पत्थर हैं या पत्थर की मूरत जो किसी भी सूरद में बदलने का नाम ही निये थे अरे आप वही नेता है ना जो छात्र राजनीती का हिस्सा हुआ करते थी और आज जब आप नेता बन कर सत्ता में आए तो हम स्टूडिन के साथ आप सत्ता की राजनीती करने लगें लेकिन आपको याद रहे कि ये पहली ऐसी लड़ाई है जिसमें हर इवग खुद सिपाही है खुद सेनापती है खुद सार्थी है और इस युद्ध का न याद करना कि तुम तयारी के चकर में रच्छा बंधन के दिन अपने वहन से राखी बनवाने के लिए घर नहीं जा पाई तो तुम्हारी तपस्या तुम्हारा बलिदान ही तुम्हें बल देगी तो यह लड़ाई सिर्फ आज के लिए नहीं है बल्कि आने वाली उन तमां कि लेकिनान जनक सूअ और पर रोब सामान को में रखता कि इस बहुत कि的是 सब आपकों जाता है जाकीनलन स्थी35 क्यान खेंड और मतनीन आता है लेकिन आपकीशन करने तो श्रॉक्षय की कुर्ट और उन तमाम आने वाली पीडियों को कड़वा घूट पीना होगा तो हमें इंकलाब करना होगा, हमें क्रांती लानी होगी हमें पूरा विश्वास है कि हम जरूर जीतेंगे इन नेताओं के घटिये प्लान से